Good morning students, आज हम हैं हमारी second class B L I E two two seven में। फर्स्ट क्लास में हमने cataloguing, classification, A A C R second R, MARC इनकी फुल फॉर्म, DDC इसकी फुल फॉर्म और कुछ डिस्क्रिप्शन पढ़ा था। हम शुरू करने जा रहे थे AACR। देखिए स्टूडेंट, ये चूंकि पेपर है कैटलॉगिंग का, तो कैटलॉगिंग का पेपर है तो हमें समझना होगा पहले व्हाट इज catalogue. तो आइए हम देखते हैं catalogue क्या होता है। यहाँ स्टूडेंट्स आप देख रहे होंगे catalogue की दो स्पेलिंग्स हैं, एक ये और एक ये। ये हम नेक्स्ट स्लाइड में क्लियर करेंगे, उससे पहले हम देख लेते हैं ये catalogue शब्द कहाँ से आया है। Catalogue derived from the Greek language phrase catalogus, तो ये ग्रीक भाषा के एक फ्रेज कैटलॉगस से लिया गया है, जहां कैटलॉगस काटा और लोगस से मिलकर बना है। काटा का अर्थ है के अनुसार और लोगस का अर्थ है क्रम से, और इन दोनों को अगर हम मिलाते हैं तो अर्थ बनता है क्रमानुसार, अर्थात एक ऐसी व्यवस्था जो क्रम अनुसार हो। यहाँ स्टूडेंट देखेंगे catalogue को एक्सप्लेन किया हुआ है। Catalogue can be explained as the work in which contents are arranged in a reasonable way. यहाँ एक लिस्ट होगी, एक ऐसा कार्य होगा जिसमें कंटेंट्स को किसी ना किसी पर्टिकुलर प्लान के अंतर्गत अरेंज किया जाता है। अगर हम मान लीजिए बात करें किसी वस्तु विशेष की लिस्ट की, तो वो वस्तु विशेष की लिस्ट बेस्ट किसी सेट प्लान के अकॉर्डिंग रीजनेबल वे में अरेंज होनी चाहिए। आसान भाषा में बात करें कि catalogue क्या होता है, तो catalogue can be a list of anything, it may be a product, it may be a book. आप कह सकते हैं बुक्स की लिस्ट को catalogue, जिसमें बुक्स की डिटेल भी हो, जैसे उसका ऑथर, प्लेस, पब्लिशर, ईयर, और वो सारा एक सिस्टमेटिक वे में अरेंज होना चाहिए। अगर हम बात करें किसी प्रोडक्ट के catalogue की, तो वहां पर उस प्रोडक्ट के साथ उसकी डिटेल, उसकी पिक्चर्स, ये सब होता है। देखिए स्टूडेंट, ये शब्द catalogue Library science में ही यूज नहीं होता है, अभी तो हमारी आम लाइफ में भी यूज होता है। तो उन कैटलॉग्स को भी हम समझते हैं और फिर हम डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे कि लाइब्रेरी catalogue और अदर catalogue में क्या अंतर है। तो यहाँ स्टूडेंट आप देखेंगे ये दो स्पेलिंग्स मैंने बताई थी, एक C A T A L O G और एक है C A T A L O G U E. तो इसमें कोई ज्यादा अंतर नहीं है। ये catalogue शब्द अमेरिकन इंग्लिश के अंदर पॉपुलर है और ये शब्द ब्रिटिश इंग्लिश में पॉपुलर है। ये catalogue शब्द आया ग्रीक भाषा के फेज से, बट ये एक फ्रेंच वर्ड है, जहां आप देखेंगे catalogue is a French word that means a list of item.
Usually in a particular order. Catalogue एक लिस्ट होती है और आमतौर पर किसी ना किसी पर्टिकुलर ऑर्डर के अंतर्गत हो सकती है। It can be a product detail और पिक्चर, और ये क्या हो सकता है, कोई प्रोडक्ट और उसकी डिटेल विद पिक्चर्स हो सकती है। जैसा कि आप नीचे यहाँ एग्जाम्पल देख रहे होंगे, ये एक प्रोडक्ट CATALOGUE है जहाँ पर पिक्चर्स भी है और उसकी डिटेल भी दी हुई है। इसको और बेटर हम नेक्स्ट स्लाइड में समझ सकते हैं, जहाँ हम देखेंगे प्रोडक्ट CATALOGUE, जहाँ पर प्रोडक्ट के साथ उसकी डिटेल भी दी हुई है। जैसे ये एक प्रोडक्ट है और उसकी डिटेल यहाँ दी हुई है और ये किसी ना किसी सिस्टमेटिक वे में है। अब नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं पब्लिशर्स CATALOGUE, जहाँ पब्लिशर अपने यहाँ पब्लिश होने वाली पुस्तकों के लिए एक CATALOGUE प्रोड्यूस करता है, जिसमें पुस्तकों की डिटेल, उसकी पिक्चर, उसका प्राइस, ये सब होता है और वो एक सिस्टमेटिक वे में होता है। अगर हम आम भाषा में कहें तो हमें अपने बिजनेस की या अपनी लाइब्रेरी की पब्लिसिटी करने के लिए उस प्रोडक्ट की डिटेल यूजर तक पहुंचानी होती है और उसे पहुंचाने के लिए हम इन्हीं कैटलॉग्स का उपयोग करते हैं। अब देखिए स्टूडेंट, वो तो बात हुई हमारे जर्नल जो CATALOGUE होते हैं वो, अब हमारी जो लाइब्रेरी में CATALOGUE यूज होते हैं उनकी भी PHYSICAL फॉर्म होती है। जब से CATALOGUE की उत्पत्ति हुई है तब से CATALOGUE डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म ले चुका है। अगर हम बात करें, एक फॉर्म इसकी है बाउंड रजिस्टर्ड फॉर्म, जहाँ हम हैंड रिटन मटेरियल को, हैंड रिटन एंट्रीज को बाउंड करा देते हैं, वो हो गई बाउंड रजिस्टर्ड फॉर्म। जहाँ हम प्रिंट किए हुए मटेरियल को, जैसे हमें बुक्स की डिटेल एंट्री के रूप में एकत्रित की और उसे प्रिंट करा के उसे बाउंड करा दिया, that is called print book form. एक है शीट फॉर्म, जिसे हम लूज लीफ फॉर्म भी कहते हैं। एक है कार्ड फॉर्म, एक है कंप्यूटर प्रोड्यूस्ड बुक फॉर्म, एक है माइक्रो फॉर्म CATALOGUE, एक है मार्क ऑनलाइन CATALOGUE और सीडी रूम CATALOGUE। ये एग्जाम्पल है आपका इन दोनों का बुक CATALOGUE। या तो हैंड रिटन मटेरियल बाउंड किया हुआ हो हमने, या फिर हमने printed book, printed material bound किया हुआ हो हमने। ये देखिए स्टूडेंट, ये है शीट फॉर्म। इस शीट फॉर्म को हम लूज लीफ फॉर्म भी कह सकते हैं। लूज लीफ फॉर्म किस तरीके से, इसमें अलग-अलग पेजेस पर बुक्स की एंट्री की हुई होती है, फिर उसे सिस्टमेटिक अरेंज करके और हम स्पाइलर करा देते हैं। जैसे हम फ़ाइल में पेजेस लगाते हैं वैसे ही अलग-अलग बुक की एंट्री हम कर कागज पर उसे जो है स्पाइलर करके रख देते हैं। और जो हमारा रिक्वायर्ड पेज है, मान लीजिए हमें किसी पर्टिकुलर पेज की या पर्टिकुलर एंट्री की जरूरत होगी तो हम इस फाइल को ओपन करके उस पर्टिकुलर पेज को ही निकाल सकते हैं। यहाँ इसके दो पिक्चर्स आप देख रहे होंगे, ये दो एग्जाम्पल बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने आप, मैंने पिक्चर्स लगाई हैं। ये यहाँ ये है, देखिए ये अलग-अलग पेजेस हैं सभी और इनको हमने स्पाइलर किया हुआ है और जरूरत पड़ने पर हम किसी भी स्पेसिफिक पेज को निकालकर यूज कर सकते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं हम। ये देखिए स्टूडेंट, ये है OPAC, online public access catalogue, जो कि सिर्फ कंप्यूटर पर ही एक्सेस हो सकता है। नेक्स्ट है माइक्रोफिश रीडर। अब ये क्या होता है, जैसे फ्लॉपी हो गई आपकी, फ्लॉपी को कौन रीड कर सकता है? उसका रीडर जैसे कंप्यूटर ही रीड कर सकता है। अगर कंप्यूटर के अंदर फ्लॉपी ड्राइव नहीं होगा तो वो फ्लॉपी, वो माइक्रोसिस जो है वो रीड नहीं की जा सकेगी। तो यहाँ आप समझ रहे होंगे कि CATALOGUE की ये भी PHYSICAL फॉर्म होती हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं card form, very important student. हमें AACR करना है और AACR हमें करना किस पर है? कार्ड फॉर्म पर ही करना होगा। तो जो आपका कार्ड फॉर्म स्ट्रक्चर है वो ये है जिस पर हमें कैटलॉगिंग करनी होगी। यहाँ देखिए स्टूडेंट, एक ये रेड लाइन है, एक ये रेड लाइन है, एक ये रेड लाइन है। जो एक्चुअल ओरिजिनल CATALOGUE कार्ड होता है उस पर ये तीन लाइनें रेड होती हैं। इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, इसकी पूरी डिस्क्रिप्शन देंगे, यहाँ और यहाँ के बीच में कितना साइज है, ये और ये कितना साइज है और इसका PHYSICAL डिस्क्रिप्शन क्या रहेगा, वो सब हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। यहाँ देखिए स्टूडेंट, ये कार्ड फॉर्म यूज की हुई है किसी लाइब्रेरी के अंदर। लाइब्रेरी में हमें बुक, बुक की इंफॉर्मेशन इन कार्ड पर लिखनी होती है एंट्री के रूप में, जहाँ मेन एंट्री एडिड एंट्रीज बनती हैं, और इन्हें CATALOGUE कैबिनेट के अंदर अरेंज करते हैं। यहाँ एक रोड होती है, नीचे जो आपने देखा होगा वो एक हॉल है, उस हॉल में इस रोड को लगा दिया जाता है। और यहाँ पर स्टूडेंट्स देखेंगे आप कॉल नंबर लिखा हुआ है। ये call number is just like a access point of book, ये बुक का एक्सेस पॉइंट है। इस क्लास नंबर और इस बुक नंबर को देखकर हम उस लाइब्रेरी में रखी पुस्तक तक पहुँच स्थापित कर सकते हैं। ये हम बेटर तरीके से करेंगे, हम वन बाय वन एक एक चीज को लेंगे और, और सारी चीजें समझेंगे हम कैसे इस CATALOGUE कार्ड को देखते हुए लाइब्रेरी से अपनी वांछित पुस्तक प्राप्त कर सकते हैं। तो स्टूडेंट अब देखेंगे ये कार्ड का एक स्ट्रक्चर मैंने बनाया है जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसका PHYSICAL डिस्क्रिप्शन और सारी चीजें, अब मैं इसे क्लोज इसलिए कर रहा हूं क्योंकि वीडियो ज्यादा लंबी हो जाएगी। हम छोटी-छोटी वीडियोस में आपको ये पूरा पेपर कराएँगे। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी PHYSICAL डिस्क्रिप्शन और फिर उसके बाद हम कैटलॉगिंग स्टार्ट करेंगे। तो आई थिंक आज की वीडियो में आपको PHYSICAL फॉर्म और डिफरेंट टाइप के कैटलॉग्स समझ में आए होंगे। ये समझाना बहुत जरूरी था स्टूडेंट, क्योंकि हम कैटलॉगिंग कर रहे हैं तो हमें कैटलॉगिंग CATALOGUE पर ही करनी होती है, तो हमें पता होना चाहिए कि कैटलॉग्स की क्या-क्या PHYSICAL फॉर्म है और कितने प्रकार के कैटलॉग्स होते हैं। हम करेंगे कैटलॉगिंग कार्ड फॉर्म में, तो नेक्स्ट क्लास में हम कार्ड फॉर्म को ही यूज करेंगे। Thank you, thank you very much.